नमस्कार।
आज हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण निर्देशों के बारे में जो हाल में ही विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जारी किए हैं।
सभी सरकारें भिन्न भिन्न प्रदेशों की और अलग अलग देश जो हैं वो सभी को फेस मास्क पहनने के लिए बोल रहे हैं कि जब भी आप पब्लिक प्लेस में जाएँ या मतलब जहाँ पे भी आप घर से जब आपको निकलना पड़ रहा है बाहर कोई सामान खरीदने के लिए तो आप जो हैं वो मास्क का इस्तेमाल करें। इसी तरह अभी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने
एक नए दिशा निर्देश जारी किए हैं
कि आप जो हैं वो अपने हाथों को बार बार धोएँ
और कहाँ कहाँ पे
आपको हाथ धोने की सुविधा जो है वो उपलब्ध करवानी है उसके बारे में।
सबसे पहला दिशा निर्देश है।
कि इतने सारे हाथ धोने के स्टेशन या जगह हमें बनानी है जिसमें साबुन से और पानी से हाथ धोने या जो दूसरे हाथों को साफ़ करने के लिए जो सैनिटाइज़र्स हैं उनकी सुविधा आपने देनी है हर बिल्डिंग के एंट्रेंस में, जहाँ से आप किसी बिल्डिंग के अंदर अंदर जा रहे हैं उसके दरवाजे पे ही खास करके जो हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल्स हैं या सरकारी बिल्डिंग्स हैं या और बड़ी प्राइवेट बिल्डिंग्स हैं जिनमें लोग जो हैं वो अंदर या बाहर कर रहे हैं, वहाँ पे आपने ऐसी जगह बनानी है दरवाजे से बाहर कि लोग बिल्डिंग में अंदर जाने से पहले और अंदर जाने के बाद जब बाहर निकलें, बाहर जाते समय भी अपने हाथों को साफ़ कर सकें। ऐसी सुविधा आपको सारे बस अड्डों पे, ट्रेनों के रेलवे स्टेशंस पे, एयरपोर्ट्स पे और समुद्री तटीय जो पोर्ट्स होती हैं वहाँ पे भी आपको ये सुविधा देनी है। और ये सुविधा आपने ऐसे देनी है कि इस सुविधा को सारे लोग इस्तेमाल कर सकें, बच्चों से लेके बूढ़े तक और जो डिसेबल्ड हैं वो भी। आपने ऐसी सुविधा नहीं बना देनी है, इतनी बड़ी नहीं बना देनी या ऊंची नहीं बना देनी है या छोटी नहीं बना देनी है कि उसको लोग जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकें। और ये सुविधा सामने होनी चाहिए, सबको दिखनी चाहिए ताकि लोग जो है इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। उसके बाद जब आपने इसको लगा दिया है तो इसको जो है वो देखना भी है कि ये काम कर रही है कि नहीं कर रही है, साबुन है कि नहीं है, तो और जो दूसरे सैनिटाइज़र हैं वो हैं कि नहीं। तो ये काम जो है वो उन्होंने बोला है कि जो सरकारें हैं वो करें, या तो वो लोग करें जो एनजीओ हैं, कोई ग्रुप उन्होंने बनाया हुआ है, सेल्फ हेल्प ग्रुप है, पंचायती राज वाले हैं, मंडल्स हैं, या और जो लोग हेल्प कर सकते हैं वो ऐसी हेल्प जो है वो करने के लिए आगे आएँ। और ये जो आपने हाथ धोने की सुविधा है ये सभी को ज़रूरी होनी चाहिए कि आप किसी बिल्डिंग के अंदर आ रहे हैं तो आप जब तक हाथ नहीं धोएंगे और अपने हाथ साफ नहीं करेंगे तब तक आप जो हैं वो घर से या उस बिल्डिंग से अंदर नहीं आ सकते या बाहर नहीं जा सकते। तो ये जब आप लोगों के ऐसा अगर हम करेंगे तो हमारे जो है दिनचर्या ये बन जाएगी, तो हमारे को अपने आप धीरे धीरे आदत बन जाएगी। जितने भी प्राइवेट संस्थाएँ हैं, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज हैं, बिल्डिंग्स हैं या दुकानें हैं, और जितने भी सरकारी बिल्डिंग्स हैं, सरकारी दफ्तर हैं, सरकारी ऑफिसेज हैं, हॉस्पिटल्स हैं, ये इस प्रकार की सारी सुविधा जल्दी से जल्दी प्रदान करें। और जो इसको सुविधा प्रदान करने के लिए जो सामान हमारे पास चाहिए है, ठीक है, उसको सही मात्रा में इकट्ठा करके ख़रीद के जो हैं और सारे लोगों को कैसे इसको यूज़ करना है उसकी ट्रेनिंग्स वगैरह बता के जो है वो जब तक ये वायरस हमारा कोविड वाला जो है कोरोना वायरस फैल रहा है तब तक जो है वो ये लागू करें। और हॉस्पिटल्स के लिए जो अस्पताल हैं उनके लिए भी ये दिशा निर्देश ज़रूरी हैं कि हाथ धोने की सुविधा जो है वो सारे वर्कर्स को जो है वो देनी चाहिए। जहाँ पे भी आप पेशेंट्स को देख रहे हैं, जहाँ पे भी आप जो सुरक्षा वाले कपड़े होते हैं या और कोई साधन होते हैं जिनको आप वहाँ पहनते हैं और उतारते हैं उन कमरों में, और जो लोग जो हैं वो सफाई का काम देख रहे हैं हॉस्पिटल्स में, उनको भी ये सुविधा देना ज़रूरी है। और इसके साथ में सभी पेशेंट्स के लिए, उनके जो उनसे मिलने जो आ रहे हैं हॉस्पिटल में उनके लिए, या और जो दिखाने आ रहे हैं हॉस्पिटल में उनके लिए, टॉयलेट्स के पास और जहाँ से भी बिल्डिंग में अस्पताल के अंदर आया जाता है और बाहर जाया जाता है, जहाँ पे लोगों को वेटिंग करना पड़ती है, बैठना पड़ता है, या खाने वाली जगह में जो है वो ये सुविधा जो है वो होनी चाहिए। अगर मान लीजिए कि हमारे को बाज़ार में सैनिटाइज़र्स नहीं मिल रहे हैं तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की वेबसाइट में घरेलू लेवल पे आप अपने लोकल लेवल पे कैसे सैनिटाइज़र बना सकते हैं उसकी विधि बताई हुई है। जो स्वास्थ्य विभाग से जुड़े लोग हैं और जो डॉक्टर्स हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, जो मरीजों की देखभाल कर रहा है, वो खास करके अपने हाथों की सफाई के ऊपर ध्यान दें। जब वो कपड़े, स्पेशल कपड़े होते हैं जिनको जो है वो मरीज को देखने से पहले पहना जाता है, या जब उनको वो उतार रहे हैं तब, जब या वो अपने ग्लव्स, दस्ताने जो हैं वो पहन रहे हैं या उतार रहे हैं, और जब वो पेशेंट को देख लेते हैं उसके बाद जब वो पेशेंट से निकला हुआ कचरा जो है जब उसको जो है वो
उसको जब ले जाते हैं।
या जहाँ पे पेशेंट एनवायरनमेंट मतलब जहाँ पे पेशेंट रखा गया है वहाँ पे, ठीक है, या खाना बनाने से पहले, खाना बनाने के बाद, खाना खिलाने के बाद, टॉयलेट जाने के पहले, टॉयलेट जाने के बाद जो है वो अच्छी तरह से जो है वो हाथों को सफाई की जाए। आप देख रहे होंगे कि आए दिन जो है सरकारें कभी ये करने को बोलती हैं, कभी वो करने को बोलती हैं, वो कहाँ से उनको लगता है कि ऐसा करना चाहिए या वैसा करना चाहिए। ये सारा पिछले जो आप पाँच छः महीने में देख रहे हैं वायरस फैला हुआ है, ये सब उसमें से निकल के आया है।
उसमें से देखा गया है कि जिस जिस जगह पे ये ऐसे ऐसे जो हैं वो
बचाव किए गए हैं।
इसके वायरस को रोकने और उसके फैलने में कमी आई है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बोला है कि पाँच मई तक सारे के सारे जगह पे ये सुविधा प्राप्त हो जानी चाहिए। हमारा आप लोगों से अनुरोध है कि जो भी सरकार की तरफ से दिशा निर्देश दिए जाते हैं उनका पालन कीजिए, क्योंकि वो आप लोगों को ध्यान में रखते हुए ही दिए जाते हैं। अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं Akshay at health and family dot in और
आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
ये यहाँ पर आप लोगों को जो जानकारी है वो आम जनता के लिए ज़्यादा मुहैया कराई जाती है। धन्यवाद।